पिछले कई महीनों से करोना योदा के रूप में अपनी सेवाइं देने बाले क्षेत्री हॉस्पिटल बिलासपुर के 11 स्फाई करमचारियों को नए ठेकिदार के द्वारा नोगरी से हटाने का मामला सामने आया है स्फाई करमचारियों ने जिलादीश बिलासपुर्व मेडिकल सुप्रिडेंट आफिसर को शिकायत पत्रसोंपा इन स्फाई करमचारियों का कहना है कि लगबक देज वरचों से बेस्फाई करमचारी के रूप में अपनी सेवाइं दे रहे हैं और पिछले करोना कारेकाल में उन्हें करोना योदा की उपाधी प्रशासन के द्वारा परदान की गई थी उन्हें अपने छोटे छोटे बच्चों को गर में छोड़कर करोना योदा के रूप में साप सफाई में क्षेत्रिय हॉस्पिटल में अपनी ड्यूटी परदान की लेकिन अब हॉस्पिटल के स टेंडर किसी और ठेकेदार ने लिया है और उस ठेकेदार ने 11 स्वाई करमचारियों को नोकरी से हटा दिया है जिसको लेकर करके स्वाई करमचारियों में गहरा रोश्प्याप्त है। और नए को मिला है उन्होंने बताए कि किसी भी करमचारी को निकाला नहीं गया है सरकार की तरफ से जो नियम शर्ती है उसके अधार पर करमचारी को रखा जा रहा है किसी भी करमचारी को निकाला नहीं जा रहा अगर ऐसा मावला सामने आएगा तो समस्या का हल किया जाएगा करमचारी हैं, हिमाचल परदेश के अंदर और देश के अंदर जब परधान में त्रीवी और तमाम जो संस्था हैं, लोग हैं, मीडिया इनको कुरोना युद्धा की संख्या दे रहा है तो ऐसे दोर में मैं बताना चाहता हूँ कि 23-23 बश कारेकर चुकी ये भाहिलाएं और साथ में कुछ हमारे भाई भी हैं, उनको सिर्फ आना लगा करके कि ये टेंडर जो है, ये चेंज हुआ है और इस वाज़े से आपको नौकरी से निकाला जाता है तो इतना इनके साथ injustice वहाएं के छोटे छोटे बच्चों को घर में छोड़ करके करोना के टाइम में ये जो लोग थे अपनी सेवाईं देने के लिए अपने बच्चों को परिवार को खत्रे में डाल करके इन्होंने सेवाईं दी लेकिन अगा आज इमके साथ जो इनको मिल रहा है इनाम मैं बताना चाहता हूँ कि इस वज़े से हमने डीजी साहब को अभगत भी कराया कि अगर ये इस तरीके से इनको निकाला गया अन्याय होता है तो इसके खिलाफ हम चुप नहीं रहेंगे सफाई करमचारी यूनिन ब्लास पुर्जे चुपनी रहेगी और इसका जो खमयाजा है अस्पताल परशाचन को ठेकेदार को और जिला परशाचन को भोगत ना पड़ेगा यह हम कहने आया हैं लंग-लंग की डीजी साहब ने आश्वाशन दिया है कि पहले ही सफाई करमचारीं की कमी है और इनको किसी को हटाया ना जाए यह निर्देश भी टेलिफॉनिकली उन्होंने अमस को दिया इसके साफ से जो है यह जो हमारे ने ठेकेदार साहब है इन्होंने सब्सक्राइब कि इतने लोग है करेंगे और इंकारने का तो हमारा इसमें बनता है नहीं है कि जब लोग इतने साथ हमासे काम करने हमासा टैज्चेंट हो रहेंगे लेकिन आप में टेंडे डोकुमेंट हुआ रखे तो टर्मेंड पेडिशन उसी के साफ से हम इसको रख रहे हैं और रखें भी रखेंगे इसको यह इसमें पर जो हां यह जुरूर है कि जैसे एज फैक्टर है आप जिसकी विजद सरकार ने बोला कि पिचासाथ से अबाबननी होना खारासाथ से कामनी होना तो वो तो रखेंगे जाएंगे ना उतुत